नमस्कार, स्वागत है साइंस जोन में। आज हम Class 12th का Economics का पार्ट पाँच बाजार संतुलन का MCQ question देखेंगे। एक से लेकर चार पार्ट तक का वीडियो अपलोड कर दिया गया है, इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से जाकर आप देख सकते हैं। आज पार्ट पाँच बाजार संतुलन का वीडियो अपलोड कर दिया जाएगा और इसी तरह से सभी विषयों का वीडियो अपलोड किया जाएगा। यदि आप अभी तक इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर दें। चलिए स्टार्ट करते हैं पहला क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन है, अति अल्पकाल में पूर्ति होगी, तो अति अल्पकाल में किसका पूर्ति होगी? तो ऑप्शन चार को दिया जाएगा, उसमें से आपको एक को सही करना है। तो हम ऑप्शन को नहीं पढ़ते हैं, डायरेक्ट इसका आंसर करेंगे, क्योंकि ऑप्शन पढ़ने से वीडियो लंबा हो जाएगा, इसलिए हम इसका डायरेक्ट आंसर देखेंगे। तो इसका सही आंसर ये हो जाएगा, पूर्णतः लोचदार। दूसरा क्वेश्चन है, वस्तु की कीमत निर्धारण में अल्पकाल में अधिक भूमिका होती है, तो अल्पकाल में अधिक भूमिका किसका होती है? तो इसका सही आंसर बी हो जाएगा, तकनीकी प्रगति की। तीसरा क्वेश्चन है, किस बाजार में ए आर वक्र अक्ष के समानांतर होता है? तो इसका सही आंसर बी हो जाएगा, पूर्ण प्रतियोगिता के। चौथा क्वेश्चन है, एकाधिकृत प्रतियोगिता की धारणा को किसने दिया है? तो इसका सही आंसर बी हो जाएगा, श्रीमती रॉबिन्सन ने। पांचवा क्वेश्चन है, एक वस्तु की मांग वक्र तथा पूर्ति वक्र दोनों और समान रूप से खिसकते हैं तो साम्य कीमत क्या होगा? घटेगी, बढ़ेगी, घटेगी या बढ़ेगी? ना तो घटेगी और ना ही बढ़ेगी। तो इसका सही आंसर डी हो जाएगा, ना तो घटेगी और ना ही बढ़ेगी। छठा क्वेश्चन है, बाजार मूल्य का संबंध निम्नलिखित में से किससे है? तो बाजार मूल्य का संबंध किससे है? तो इसका सही आंसर सी हो जाएगा, सामान्य मूल्य से। सातवां क्वेश्चन है, अस्थायी पूंजी का उपभोग क्या है? तो इसका सही आंसर बी हो जाएगा, घिसावट। अस्थायी पूंजी का उपभोग घिसावट है। आठवां क्वेश्चन है, रिकार्डो के अनुसार पूर्ण प्रतियोगिता में मूल्य निर्धारण होता है तो किसके द्वारा होता है? तो इसका सही आंसर डी हो जाएगा, उत्पादन लागत द्वारा।
नौवां क्वेश्चन है, वह बाजार जिसमें फर्मों का प्रवेश और गमन पूर्ण स्वतंत्र होता है कहलाता है, तो क्या कहलाता है? तो इसका सही आंसर बी हो जाएगा, पूर्ण प्रतियोगी। दसवां क्वेश्चन है, मांग और पूर्ति से ज़्यादा वृद्धि होने पर साम्य कीमत क्या होगा? तो ऑप्शन है घटती है, बढ़ती है, घटती है या बढ़ती है, ना तो घटती है और ना ही बढ़ती है। तो इसका सही आंसर बी हो जाएगा, बढ़ती है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, सरकार समर्थन कीमत का निर्धारण करती है तो किसके बराबर करती है? तो ऑप्शन है साम्य कीमत के बराबर, साम्य कीमत से अधिक, साम्य कीमत से कम, इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर बी हो जाएगा, साम्य कीमत से अधिक। क्वेश्चन नंबर बारह है, किस बाजार में ए आर वक्र एक्स अक्ष के समानांतर होता है? तो इसका सही आंसर ए हो जाएगा, पूर्ण प्रतियोगिता में। क्वेश्चन नंबर तेरह है, किस बाजार में औसत आय सीमांत आय के बराबर होती है? तो इसका सही आंसर ए हो जाएगा, पूर्ण प्रतियोगिता में। क्वेश्चन नंबर चौदह है, बाजार की निम्नलिखित में कौन सी विशेषता है? तो ऑप्शन है एक क्षेत्र, क्रेताओं और विक्रेताओं की स्थिति, वस्तु का एक मूल्य, उपर्युक्त सभी। तो इसका सही आंसर डी हो जाएगा, उपर्युक्त सभी। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, एकाधिकार बाजार किसे दर्शाता है? तो एकाधिकार बाजार किसे दर्शाता है? तो इसका सही आंसर सी हो जाएगा, बाजार प्रवृत्ति। क्वेश्चन नंबर सोलह है, किस बाजार में वस्तु विभेद पाया जाता है? तो किस बाजार में वस्तु विभेद पाया जाता है? तो इसका सही आंसर सी हो जाएगा, एकाधिकार में, एकाधिकार बाजार में वस्तु विभेद पाया जाता है। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, एकाधिकारी प्रतियोगिता की निम्नलिखित में कौन सी विशेषता है? तो ऑप्शन है विभेदीकृत उत्पादन, विक्रय लागतें, बाजार का अपूर्ण ज्ञान, उपर्युक्त सभी। तो इसका सही आंसर डी हो जाएगा, उपर्युक्त सभी।
क्वेश्चन नंबर अठारह है, किसमें क्रेताओं और विक्रेताओं की संख्या बड़ी होती है? तो ऑप्शन है केवल पूर्ण प्रतियोगिता में, केवल एकाधिकारात्मक प्रतियोगिता में, ए तथा बी दोनों में, अल्पाधिकार में। तो इसका सही आंसर सी हो जाएगा, ए तथा बी दोनों में। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, पूर्ण प्रतियोगिता में क्या स्थिर रहता है? तो ऑप्शन है A R, M R, A R तथा एम आर, उपर्युक्त सभी। तो इसका सही आंसर सी हो जाएगा, ए आर तथा एम आर दोनों स्थिर रहता है। क्वेश्चन नंबर बीस है, विशुद्ध प्रतियोगिता का निम्नलिखित में से कौन सा लक्षण है? तो ऑप्शन है बाजार का पूर्ण ज्ञान, साधनों की पूर्ण गतिशीलता, उत्पाद की एकरूपता, उपर्युक्त सभी। तो इसका सही आंसर डी हो जाएगा, उपर्युक्त सभी। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, समरूप उत्पाद विशेषता है, तो किसका विशेषता है? तो ऑप्शन है केवल पूर्ण प्रतियोगिता का, केवल पूर्ण अल्पाधिकार का, ए तथा बी दोनों का, इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर ए हो जाएगा, केवल पूर्ण प्रतियोगिता का। क्वेश्चन नंबर बाईस है, संतुलन कीमत के निर्धारक घटक निम्नलिखित में कौन से हैं? तो ऑप्शन है वस्तु की मांग, वस्तु की पूर्ति, ए और बी दोनों, इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर बी हो जाएगा, वस्तु की पूर्ति। क्वेश्चन नंबर तेईस है, बाजार में वस्तु की कीमत उस बिंदु पर निर्धारित होती है जहां वस्तु की मांग बराबर वस्तु की पूर्ति होती है। तो इसका सही आंसर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, गेहूं का न्यूनतम समर्थन मूल्य कहलाता है, तो क्या कहलाता है? तो इसका सही आंसर बी हो जाएगा, कीमत तल कहलाता है। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, उच्चतम निर्धारित कीमत है, तो ऑप्शन है कीमत के ऊपरी सीमा, कीमत के निचली सीमा, उपर्युक्त दोनों, इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर ये हो जाएगा, कीमत के ऊपरी सीमा। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, पूर्ण प्रतियोगी बाजार में फर्म होती है तो कैसी होती है? तो ऑप्शन है कीमत ग्रहण करने वाली, कीमत निर्धारित करने वाली, दोनों, इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर ये हो जाएगा, कीमत ग्रहण करने वाली।
क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है, किसी वस्तु का मूल्य निर्धारित होता है तो किसके द्वारा आता है? तो ऑप्शन है मांग द्वारा, पूर्ति द्वारा, दोनों द्वारा, इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर सी हो जाएगा, दोनों द्वारा, मांग द्वारा और पूर्ति दोनों द्वारा होता है। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है, पूर्ण प्रतियोगिता में विक्रय लागतें होती है तो कैसी होती है? तो ऑप्शन है बहुत अधिक, बहुत कम, ना के बराबर, शून्य। तो इसका सही आंसर डी हो जाएगा, शून्य। क्वेश्चन नंबर उनतीस है, बाजार मूल्य संबंधित है तो बाजार मूल्य किससे संबंधित है? तो ऑप्शन है अति अल्पकालीन मूल्य से, सामान्य मूल्य से, स्थिर मूल्य से, सभी से। तो इसका सही आंसर ए हो जाएगा, अति कल अति अल्पकालीन मूल्य से। बाजार मूल्य संबंधित है अति अल्पकालीन मूल्य से। क्वेश्चन नंबर तीस है, कीमत निर्धारण में समय तत्व का विचार किसने दिया है? तो ऑप्शन है Ricardo, Robbins, J K Mehta, Marshall. तो इसका सही आंसर डी हो जाएगा, मार्शल ने। मार्शल ने समय तत्व का विचार प्रस्तुत किया है।